जुहार, हमारे पिछले वीडियो में आपने देखा कि किस तरह तसर कीट पालन से हम अपने आजीवका को बढ़ा सकते हैं और आईए इसी करम में जानते हैं कि इसके लिए पेड़ों की चुनाव और इसकी तयारी कैसे करते हैं रेसम किट पालन भी हमारे लिए रोजगार का एक साधन है जिस परकार आलू टमाटर जैसे फसलो के लिए जानकारी होना बहुत जरूरी है उसी तरह हमारे रेसम कीट पालन के लिए भी उचित जानकारी होना बहुत जरूरी है तसर कीट पालन के लिए मुख्यता, अर्जून और आसन पेडों को उप्योक्त माना जाता है क्योंकि रेसम कीट इनी पेडों के पोशन पत्तों को सेवन करती है रेसम कीट को पेड़ पे छोड़ने से पहले पेड़ों की अच्छे सी तयारी करना बहुत जरूरी है ताकि कीट का विकास अच्छे से हो सके इन पेड़ों में कटाई छटाई तीन परकार की की जाती है सबसे पहले हलकी छटाई जिसमें परतेक साल पोधो की बायो मास के चोथाई भाग को छाट कर तूर किया जाता है दूसरी गंभीर छटाई जिसमें टहनी को 50% भाग को हटा दिया जाता है या एक साल बाद की जाती है और तीसरी छोपन भी दी इसमें मुख्य तने के उपरी भाग को पूरा काट कर हटा दिया जाता है पर ध्यान रखना होगा कि पोधो को हमेशा तिर्चे ही काटना चाहिए और धूप पढ़ने के उल्टी तरफ या उत्तर दिसा में इसकी कटाई होनी चाहिए इसके बाद कटे हुए अस्थान को अच्छी तरह साप कर लेंगे ध्यान रहे कि काटने समय तनों में दरार ना पड़े एवं छाल न छुटे कटे हुए अस्थान पर कोबर और मिट्टी को मिला कर लगा देंगे अरजुन या आसन के पेड़ों को कटाई छटाई का कार्य जनवरी से मार्च महिना में किया जाता है तसर कीट को पेड़ों पर चढ़ाने से पहले पेड़ की तयारी इसलिए जरूरी है क्यूंकि पेड़ों की कटाई छटाई करने से उसमें नए मुलाय रस्तेदार और स्वस्त पते निकलाते हैं जिस से तसर के छोटे छोटे कीट आसानी से एवं बहुत चाव से खाते हैं और उसके सारीरिक विकास काफी तेजी से होती है साथ ही पेड़ों में पहले से रहने वाले दूसरे कीट जीव को भी खत्म करती है जिस से तसर कीटों को सुरुवाती दिनों में दूसरे जीव से बचाया जा सके और उसमें दूसरे परकार के वायरस से रोग थान की जाए अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि देशब मुत बादन में हमें क्या क्या साफधानिया बरतनी चाहिए और अन्रिकीड एवं रोगों से कैसी बचानी चाहिए आईए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए जुहार अगले जुगे अगले आईएंगे के साथ तक कि दो और दानी चाहिए और ये आईएंगे क्या जुहार